भाई क्या कहते हो, कसम खा लें, कसम से कोई भी एल्गोरिथम नहीं चाहिए इस इस पजल को सॉल्व करने के लिए। pyraminx इसको बोला जाता है। तुम लोगों की आंखों के सामने स्क्रैम्बल करेंगे और तुम लोगों को सॉल्व करना सिखाएंगे। मैंने पहले एक वीडियो बनाई लेकिन उसमें मैंने एल्गोरिथम सिखा दिए थे कहीं ना कहीं, लेकिन इस वाले में हमने कोई एल्गोरिथम नहीं सीखना कसम से। मजेदारी की बात पता क्या है, थ्री बाय थ्री क्यूब तुम लोगों को सॉल्व करना आता हो ना आता हो कोई फर्क ही नहीं पड़ता, इसका और इसका आपस में कोई लिंक नहीं है। तो भाई डायरेक्ट शुरू करें, I think बकवास करने का इतना टाइम नहीं है और तुम लोगों के पास भी टाइम नहीं होगा कि सुनो, तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले पीसीस की थोड़ी जानकारी यार, ये जरूरी है, दस सेकंड सुन लो। ये जो है ना, ये ये है टिप्स, ये जो कॉर्नर पे चार हैं ये टिप्स हैं, इनमें तीन तीन कलर हैं, ठीक है। और एक और चीज, ये जो है, ये जिसमें सिर्फ एक कलर है, ये ये है सेंटर पीस, ये भी क्या है सेंटर, ये क्या है सेंटर। और जिनमें दो दो कलर्स हैं, ये क्या है एच, ये एच पीस है, ये एच पीस है, ये एच पीस है। बस यही जानना है तुम लोगों ने। अब एक ऐसी टिप ढूंढनी है जिसमें येलो कलर नहीं है। आ, इस इस टिप में येलो कलर है, इस टिप में भी येलो कलर है, इस टिप में येलो कलर नहीं है। अब इस टिप में येलो कलर नहीं है, इसको नीचे कर देना है, नीचे कर दिया। अब ये फेज है तुम लोगों का येलो का, लाइक ये देखो ये तीनों येलो इस तरफ है। अब ये सेंटर्स हमने सॉल्व करने हैं। सेंटर्स किस तरह सॉल्व होंगे देखना, जैसे ये टिप मैंने चूज की तो इसके साथ ये सेंटर लगा हुआ, तो मैं ऐसे करके ऐसे करूंगा तो इसका सेंटर सॉल्व हो गया। अब ये टिप है तो इसका सेंटर ये है, तो इसको ऐसे साथ अटैच करके ऐसे कर दूंगा, सॉल्व हो गया। और इसका सेंटर ये है तो ये अटैच किया और ये हमारे हो गए सेंटर सॉल्व और टिप्स भी सॉल्व, यानी कि ये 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 सॉल्व हो गया। अब सिर्फ यहां तीन एजेस लगाने हमने येलो के और हमारा ये फेज हो जाएगा सॉल्व। इतना कर लेने के बाद जब तुम लोग टिप्स और सेंटर को सॉल्व कर लो येलो के, अब इसको नीचे कर देना, अब कोई टेंशन नहीं है। अब हमने क्योंकि एजेस लगाने हैं, यहां पे कौन सा एज आएगा, येलो तो आएगा, लेकिन येलो के साथ वाला कलर कौन सा होना चाहिए, ठीक ग्रीन, क्योंकि ये ग्रीन है तो ग्रीन और येलो यहां आएगा, यहां पे येलो और ब्लू, बिल्कुल क्योंकि यहां ब्लू है ये दो टिप्स में, और यहां पे येलो और रेड, वो ये वही है लेकिन खराब है, इसको हम ठीक कर लेंगे बाद में। तो अब स्टार्ट करते हैं। नीचे की तरफ येलो है, इन दोनों में या इसमें हमें येलो एक और ढूंढ रहे हैं, इसमें येलो नहीं है, इसमें येलो है। देखो अब येलो और ब्लू, अब सबसे पहले हमने देखना है येलो ब्लू कहाँ जाना है। क्या येलो ब्लू इधर जाना है? नहीं, यहाँ पे येलो ग्रीन जाना है, तो कहाँ जाना है भाई? इस पे सात उंगली रखनी है, ये उंगली रखी हुई है, यहाँ जाना है येलो ब्लू, येलो ब्लू। तो सबसे पहले इसको इधर ले आना है, ये है येलो ब्लू, इसने जाना है इधर। अब हम सॉल्व कौन सा कलर कर रहे हैं? येलो। हम येलो सॉल्व कर रहे हैं ना, जो कि ये है। अब देखो येलो फ्रंट पे है या साइड पे है? येलो फ्रंट पे है, हमें फ्रंट पे नहीं चाहिए, हमें येलो साइड पे चाहिए। अगर इस पीस को इधर लगाना है तो येलो साइड पे चाहिए। साइड पे कैसे होगा?
ये अगर इधर येलो है तो इसको पीस को जब इधर करोगे तो येलो साइड पे चला जाएगा। अब सिंपली इस पीस को यहां पे हमने लगाना है येलो ब्लू को, तो किस तरह लगाएंगे, क्योंकि इधर आना है इधर, ठीक है, और ये पीस है राइट साइड पे, ये है राइट साइड, ये है लेफ्ट साइड। क्योंकि इसने इधर जाना है और पीस इधर है तो लेफ्ट लेयर को ऊपर करेंगे, इस पीस को साथ अटैच करेंगे और उस लेयर को दोबारा नीचे कर देंगे, तो हमारा येलो ब्लू सॉल्व। अब अगला पीस चूज करते हैं, ग्रीन येलो। ग्रीन येलो यहां तो नहीं जा सकता, यहां भी नहीं जा सकता, यहां पे रेड और येलो ने जाना है, तो ग्रीन येलो पक्का ये जाएगा, ये ये येलो यहां आ जाएगा, ग्रीन यहां आ जाएगा, एच पीस ये रहा। अब दोबारा हम ये एच पीस है, इसने जाना है यहाँ, येलो सॉल्व कर रहे हैं और इसका येलो हमारी तरफ है, हमारी तरफ नहीं होना चाहिए, येलो साइड पे होना चाहिए। तो अब इस येलो को साइड पे करने के लिए हम इसको इस तरफ कर देंगे तो येलो साइड पे चला गया, ग्रीन इधर आ गया। अब इस ग्रीन ने जाना है इधर, ग्रीन किस तरफ है, लेफ्ट साइड पे। अगर ग्रीन पीस हमारा ये लेफ्ट साइड पे हो, ग्रीन येलो, तो हम राइट वाली लेयर को, अगर हम लेफ्ट को ऊपर करेंगे तो वो पीस छुप जाएगा ना, तो हम राइट वाली लेयर को ऊपर करेंगे, इस पीस को अंदर डालेंगे और बूम, हमारी ये लेयर ऑलमोस्ट सॉल्व है। लास्ट पीस है बस, इसको हमने कैसे सॉल्व करना है, क्योंकि ये एक पैरिटी बोल सकते हो तुम लोग I think, क्योंकि यार है भी शायद ये यहाँ पे स्टक है, इसने फ्लिप होना है ना सिर्फ, लाइक अब देखो ये ऐसे फ्लिप हो, ट्विस्ट हो जाए तो तुम लोग भी टेंशन में आओगे कि भाई इसका क्या करना है। खैर इसका बहुत ईजी हल है, इनमें से कोई भी पीस को यहां पे इंसर्ट करो। जैसे अगर मैंने इस पीस को इधर इंसर्ट करना है, सोच लो मैं ब्लू और ये ब्लू रेड को इधर इंसर्ट कर रहा हूं, सिंपल मैं राइट लेयर को ऊपर करूंगा, इस पेयर इस पीस को अंदर करूंगा और इस लेयर को नीचे कर दूंगा। तो जब मैंने इसको इधर डाला तो येलो वाला ऑटोमेटिकली बाहर निकला, ये तुम लोग देख सकते हो ये बाहर आ गया। लेकिन तुम लोगों को पता है ये पीस है येलो रेड, इसने इधर जाना है, क्योंकि हम येलो सॉल्व कर रहे हैं तो येलो हमारे फ्रंट पे नहीं होना चाहिए, तो इसको साइड पे करेंगे सबसे पहले, मतलब यू या यू ऊपर वाली लेयर को इधर या इधर करने से येलो साइड पे आ जाएगा। अब ये पीस है, इसने इधर जाना है, अब ये जिस लेयर में है उसकी अपोजिट लेयर को हमने ऊपर करना है, लेफ्ट को ऊपर करेंगे, इसको इसके अंदर इंसर्ट करेंगे और बूम, हमारी पहली लेयर सॉल्व। तुम लोग देख सकते हो अपनी आंखों के सामने ये कितनी क्यूट लग रही है। खैर इतना कर लेने के बाद हमने ये अपनी लास्ट टिप को सॉल्व कर लेना। कैसे, तब तक घुमाते रहो जब तक ये सेंटर कलर और ये मैच ना हो जाए। मैच हो गए। अब हमने इन दो सेंटर कलर से इसके सेंटर पीस को मैच करना है, क्योंकि एक फेस पे तीन सेंटर्स होते हैं। तो यहाँ ग्रीन है तो हमने ग्रीन लाना है, एक दफ़ा किया मैच हो गया। अब हमारे आखिरी दो पीसेस रह गए, कुछ केसेस में तीन पीसेस भी बच सकते हैं, वो हम आगे देख लेते हैं। क्योंकि हमने येलो सॉल्व कर लिया तो अब हम कोई भी और कलर चूज कर लेंगे जिसको हमने सॉल्व करना है। आ, हम मिसाल लेते हैं ग्रीन की, हमने ग्रीन चूज कर लिया, नीचे कर लिया ग्रीन, क्योंकि जो हम सॉल्व कर रहे होते हैं उसे हमने नीचे रखना है। तो अब हमने कौन सा चूज चूज कर लिया, ग्रीन, तो ग्रीन को नीचे किया। अब ग्रीन को हमने नीचे कर लिया तो अब इसको सॉल्व करने के लिए तुम लोग देख सकते हो दोनों ग्रीन वहां पे स्टक है। तो सबसे पहले एक पीस को बाहर निकालना पड़ेगा हमें, हमने ये निकाला बाहर।
बाहर निकाल लिया, इजी। तुम लोगों को बता देता हूँ मैंने बाहर कैसे निकाला। सिंपली इस पीस के इसको अंदर इंसर्ट कर दो या इसको बाहर निकाल दो, एक ही बात है। मिसाल है, इसको हम इधर इंसर्ट कर रहे हैं तो राइट को ऊपर करेंगे, इसको इसमें इंसर्ट करेंगे और बूम, वो वापस। अब ये रहा वो पीस। अब तुम लोगों को पता हम ग्रीन सॉल्व कर रहे हैं तो ग्रीन हमारे फ्रंट पे तो नहीं ना होना चाहिए, तो हम इसको साइड पे करेंगे और अपोजिट लेयर की मदद से अंदर इंसर्ट कर लेंगे। बूम, हो गया, ये सॉल्व हो गया। अब ये रह गया हमारा आखिरी पीस। सिंपली इस पीस को अंदर इंसर्ट करेंगे तो ये बाहर आ जाएगा, ग्रीन रेड यहीं फ्लिप होना है, तो हम इसको अंदर इंसर्ट करेंगे, वो बाहर आ गया, उसको फ्रंट पे करेंगे। ग्रीन हमें फ्रंट पे नहीं चाहिए, साइड पे चाहिए, साइड पे कर लिया और दूसरी लेयर की मदद से उसको अंदर कर लेंगे और बूम, ये सॉल्व। तुम भी मानते हो हमने किसी एल्गोरिथम का यूज नहीं किया, फुली इंट्यूटिव था। अगर एल्गोरिथम की मदद से सॉल्व करना सीखना है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, तुम लोग सीख सकते हो स्टिल। भाई तुम लोगों की आसानी के लिए हम करने लगे हैं यहाँ पे एक या दो एग्जाम्पल सॉल्व, ताकि एक एग्जाम्पल सॉल्व से तुम लोग मजीद अच्छे से सीख जाओ। सबसे पहले एक ऐसी टिप ढूंढनी है जिसमें येलो ना हो, इसमें येलो, इसमें येलो, इसमें येलो नहीं है, इसका मतलब इसको नीचे करेंगे, ये हमारा फेज रहा येलो का। अब सबसे पहले टिप्स के येलो को हमने टॉप में कर लेना है हिला जुला के। उसके बाद हमने टिप्स के सेंटर्स को मिलाना है, मिल गए सारे सेंटर्स मिले हुए हैं। अब इसको नीचे कर देना है और इन एजेस में येलो ढूंढना शुरू करना है। जैसे ये येलो रेड का पीस है तो येलो रेड ने जाना है इधर, तो सबसे पहले उस पीस को उधर करेंगे, येलो रेड येलो रेड, लेकिन येलो फ्रंट पे नहीं होना चाहिए क्योंकि येलो हम सॉल्व कर रहे हैं। इसको भेजेंगे साइड पे तो वो साइड पे चला जाएगा। जिस लेयर में ये है उसकी अपोजिट लेयर को ऊपर करके येलो को इंसर्ट करके अंदर, बूम। अब ये रहा येलो ब्लू। हम अगला सॉल्व करने की तरफ चलते हैं। यार येलो ग्रीन पहले का ही लगा हुआ है तो येलो ब्लू इधर जाएगा, तुम लोग देख सकते हो। येलो फ्रंट पे नहीं होना चाहिए, साइड पे होना चाहिए। इसको हमने इसके अंदर इंसर्ट करना है, दूसरी लेयर की मदद से इंसर्ट कर लेंगे। अब यहाँ पे टिप हमारी पहले ही सॉल्व है, नहीं सॉल्व, सॉरी सॉरी, इस रेड कलर से, इस रेड कलर से हमने टिप को मैच करना है, हो गई। अब इन इन दोनों के कलर को हमने इन सेंटर्स के कलर से मैच करना है, हो गया। अब येलो हमने सॉल्व कर लिया, सब सॉल्व कर लिया, लास्ट के तीन पीसेस रह गए। अब कोई और फेस चूज कर लेते हैं, आ, हम हम ब्लू का फेस चूज कर लेते हैं। हमने ब्लू सॉल्व करना है तो ब्लू को नीचे कर दिया, ठीक है। अब जैसे ये ब्लू रेड है, ब्लू रेड जाएगा इधर, ठीक है। जो सा फेज हम सॉल्व कर रहे हो ना, हमने उस कलर के एजेस देखने हैं, ब्लू का तो ब्लू रेड। अब ब्लू रेड का ब्लू क्योंकि सॉल्व कर रहे हैं तो ब्लू हमारी तरफ है जो कि नहीं होना चाहिए, तो इसको साइड करेंगे, जिस लेयर में जाना है उसको ऊपर करके इंसर्ट कर देंगे, ठीक है। अब ये दो तो सॉल्व है, आखिरी रह गया ब्लू ग्रीन, ब्लू ग्रीन, और ब्लू है भी साइड पे, तो हम सिंपली इस लेयर को ऊपर करके इसको इंसर्ट करके नीचे करेंगे और ये सॉल्व। तुम लोग एक दो दफ़ा ट्राई करोगे, शायद शुरू में तुम लोगों को मुश्किल लगे, लेकिन जब कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा तो तुम लोग दोबारा वीडियो देख के हंसोगे, यार ये ये थी वीडियो।
यार अब यहाँ पे लाइक बनता है, देख लो तुम लोग वीडियो को लाइक नहीं करते, सब्सक्राइब नहीं करते, देखते जाते हो, इल्म हासिल करते जा रहे हो, वीडियो लाइक नहीं कर रहे। जब कुत्ता पड़वा दिया ना फिर ना कहना। वैसे तुम लोग अगर डरे हो तो वीडियो को अब तो लाइक शेयर कमेंट बनता है, और ऐसा कमेंट कर दो कि मैं मोटिवेट हो जाऊं और इस तरह के और पजल्स को बिना एल्गोरिथम के कोई टेक्निक बना के तुम लोगों को सिखा दूं बस। लाइक अब तुम लोग भी मानोगे कोई एल्गोरिथम नहीं था कोई भी। अगर तुम लोग ये क्यूब बिना एल्गोरिथम के सीखना चाहते हो, डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, अपने जाके फ्रेंड्स को इम्प्रेस करो यार। इसी के साथ मुझे यार दो इजाज़त, और ये लोगोस की भी तारीफ कर देना, और बस यार क्या सब्सक्राइब।